Hello friends, welcome you all in my YouTube channel. आज के is video में हम जानेंगे एक ऐसा आसान तरीका जिसकी मदद से घर बैठे हम दांतों में जमा हुआ तार तार हटा सकते हैं, दांतों का वो पीलापन हटा सकते हैं जो कि बहुत सारे उपाय करने के बाद भी हमारे दांतों से नहीं हटता है। अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दें और बेल के आइकन को क्लिक कर दें लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए। दांतों पे जमा हुआ पीलापन बहुत ही ज़्यादा गंदा दिखता है और कई बार इस वजह से हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। इस दांतों के पीलेपन को हटाने के लिए आपको अपनाने हैं तीन आसान तरीके। पहले तरीके में आपको इस्तेमाल करना है बेकिंग सोडा पाउडर का। आप बेकिंग सोडा एक चम्मच ले लीजिए और एक बाउल में पानी के साथ उसका पेस्ट बना लीजिए। इस पेस्ट को आप ब्रश पे लगा के पेस्ट करिए। ऐसा आपको पंद्रह दिन में एक बार करना है। ये मेथड अपनाने से आपके दांतों पे जमा हुआ पीलापन यानी कि वो तार तार हट जाएगा और आपके दांतों में मौजूद गंदगी भी हट जाएगी। दूसरे तरीके में आपको इस्तेमाल करनी है ऑरेंज पील्स यानी कि नारंगी के छिलके। इन छिलकों का इस्तेमाल आप इसे सुखाकर इसका पाउडर बनाकर भी कर सकते हैं और अगर आप पाउडर नहीं बना सकते हैं तो आप ऑरेंज पील को लेकर अपने दांतों पे लगा लीजिए और इसे कुछ वक्त तक लगा रहने दीजिए। ऐसा करने से आपके दांतों में मौजूद पीलापन हट जाएगा। आप इस मेथड को दो से तीन दिन में रिपीट कर सकते हैं और इससे आपके दांतों का पीलापन खत्म हो जाएगा। आपको इस्तेमाल करना है तीसरे तरीके में नींबू के रस का। आप नींबू का रस ले लीजिए और इसे अपने पेस्ट में मिला लीजिए। ऐसा करने के बाद आप अपने दांतों को ब्रश करिए। अगर आप इस मेथड को वीक में एक बार करते हैं तो आपके दांतों में मौजूद गंदगी खत्म हो जाएगी और आपके पीलापन जड़ से हट जाएगा। आप इन तीनों में से कोई भी आसान सी मेथड अपना सकते हैं और अपने दांतों पे मौजूद पीलेपन से छुटकारा पा सकते हैं। हमें पूरी उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया है। आप हमारी वीडियोस को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन पर आ रहे सजेस्टेड वीडियोस को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप हमें Instagram और फेसबुक पे भी फॉलो करें। Thanks for watching. See you soon guys.